Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो मीठा खाना किसे नहीं पसंद है, आजकल सभी मीठा खाना पसंद करते हैं। तो ये देखिए, ये जो मैं बेसन के लड्डू लेके आई हूँ, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही आसान है इनको बनाना। तो चलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना। तो देखते हैं कि इस रेसिपी को मैंने किस तरह से बनाया हुआ है। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बेसन के लड्डू बनाने के लिए तो सबसे पहले हमें बेसन चाहिए। तो यहाँ पे मैंने बेसन लिया है। अगर आपके पास मोटा बेसन है दानेदार तो आप वो ले सकते हैं, उससे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे लड्डू। दो कटोरी बेसन के लिए मैंने एक कटोरी यहाँ पे पाउडर शुगर ली है। अगर एक एक कटोरी बेसन लेते हैं तो आधा कटोरी पाउडर शुगर ले सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आधा कटोरी देसी घी लिया है, जो हम बेसन को भूनने के लिए यूज़ करेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है ये केसर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसको स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे इलायची ली है, उसको क्रश कर लिया। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो वो डाल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ये बादाम है जिनको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। इसकी जगह पे हम पिस्ता का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बेसन के लड्डू बनाने की आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और हमें एकदम धीमी आंच पे ही बेसन को भूनना है। ज़्यादा तेज़ आंच पे भूनेंगे तो बेसन जल जाएगा। तो चलिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें ये जो घी लिया था आधी कटोरी, वो उसको डाल देंगे। सारा घी हम इसमें डाल देते हैं एक साथ। ये देखिए घी अच्छे से मैंने इसमें डाल दिया है पूरा। अब हम इस घी को पूरा अच्छी तरीके से मेल्ट होने देते हैं। जब ये मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें दोनों कटोरी का बेसन डाल के और इसको अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब ये जो बेसन लिया था मैंने, दो कटोरी बेसन लिया था, तो यहाँ पे दोनों कटोरी बेसन मैं डाल देती हूँ और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे बेसन और घी को। तो बेसन और घी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए घी और बेसन दोनों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे धीमी आंच पे आठ से दस मिनट तक लगातार चलाते हुए सेकना है। बेसन नीचे नहीं चिपकना चाहिए। और याद रखिएगा, जब भी बेसन के लड्डू बनाते हैं तो ज़्यादातर मोटे तले की कढ़ाई में ही हमें बेसन के लड्डू बनाना है, नहीं तो ये बेसन का जो हम लोट तैयार करते हैं वो नीचे चिपकने लगता है और जलने लगता है और अच्छे से सिक नहीं पाता है। तो अब हम इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छा भून लेते हैं और सुनहरा होने तक भूनते हैं, जब तक इसमें अच्छी खुशबू आती है। तो ये देखिए ऑलमोस्ट ये भुन चुका है। थोड़ी देर हम इसको और लगातार चलाते हुए भूनेंगे। ये देखिए इसका कलर हल्का हल्का चेंज हो चुका है। तो हम थोड़ी देर और इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बेसन अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें जो इलायची पाउडर था वो डाल दूँगी और जो केसर के धागे लिए थे उनको भी ऐड कर दूँगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो आप डालिए, वरना इसको अलग कर सकते हैं। तो अब मैं इसको तीनों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी और दो से तीन मिनट तक और अच्छे से इसको भून लूँगी बेसन को। तो ये देखिए बेसन बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। अब मैंने जो यहाँ पे पाउडर शुगर ली थी एक कटोरी, उसको ऐड कर दूँगी और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से फिर से मिला लेंगे। अच्छे से मिला, मिलाने के बाद मैं इसको एक से दो मिनट तक और अच्छे से भून लूँगी। तो सबसे पहले मैं इसको मिला देती हूँ अच्छे से। तो ये देखिए शक्कर को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है बेसन में और फिर से हम इसको भूनेंगे। जब तक हम अच्छे से भूनेंगे नहीं तब तक लड्डू में अच्छा स्वाद नहीं आएगा। तो फिर से हम इसको अच्छे से दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे, लगातार चलाते हुए भूनेंगे इसको। तो ये देखिए बेसन बहुत बढ़िया तरीके से भून चुका है। ये देखिए अभी हम इसको थोड़ा और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से एक मिनट के लिए और भून लेंगे। तो ये देखिए फाइनली बेसन अच्छे से भून चुका है, बहुत अच्छा कलर आया है। तो अब हम इसको किसी ट्रे में या थाली में निकाल लेंगे और इसको आठ से दस मिनट तक ठंडा होने देंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं होने देंगे, थोड़ा ही ठंडा करेंगे इसको। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक इसको थाली में निकाल लिया है और इसको थोड़ा सा फैला देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, इतना ठंडा करेंगे कि इनको हाथ में लेके हम आराम से लड्डू बना सकें। तो इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
तो ये देखिए ठंडा हो चुका है। अब हम इसके आराम से लड्डू बना सकते हैं। ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, हल्का गर्म रखना है ताकि हम लड्डू आराम से बना सकें। तो चलिए इनके लड्डू बना लेते हैं। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, छोटे बड़े जितने भी लड्डू बन रखना है, साइज़ रखना है आप वैसे रख सकते हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ पे ऐसे छोटे और बड़े कुछ साइज़ के लड्डू बना के रख लेती हूँ। ये देखिए इस इतने साइज़ का मैंने लड्डू बनाया है। ये देखिए दूसरा भी इतने साइज़ का मैंने लड्डू बनाया है। ये देखिए बहुत बढ़िया कलर आया है लड्डू में, खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो चलिए सारे लड्डू हम अच्छे से बना लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे लड्डू मैंने बना के तैयार कर लिए हैं, कुछ इतने लड्डू बन के तैयार हुए हैं। तो अब नेक्स्ट हमने जो ये ड्राई फ्रूट लिए थे बादाम, इसको गार्निशिंग के लिए हम इसको यूज़ करेंगे। तो वन बाय वन लड्डू पे हम इसको लगा देते हैं। ये देखिए हल्का सा इसको प्रेस करेंगे ताकि इसमें ये चिपक जाए, ऐसे लगा देंगे। तो सारे लड्डू में मैं पहले लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे लड्डू में मैंने लगा लिए हैं बादाम। आप पिस्ता का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत बढ़िया तरीके से ये लड्डू बन के तैयार हैं बेसन के। अगर आप मीठा खाना पसंद करते हैं तो एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। और बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगे ये बेसन के लड्डू, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। सो गाइस ये देखिए बेसन के लड्डू बनके एकदम तैयार हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।